मेष राशि वाले आज अपने काम पर फोकस करेंगे। आज लाभ की स्थिति बनी हुई है। वृष राशि वाले आज भविष्य को लेकर गंभीर रहेंगे। यदि जॉब बदलने की सोच रहे हैं तो सोच विचार कर ही कदम बढ़ाएँ। मिथुन राशि वाले आज सभी कार्यों को गंभीरता से करने की कोशिश करें। आज आपको प्रतिभा दिखाने का अवसर प्राप्त हो सकता है। कर्क राशि के जातक मन में सकारात्मक विचार बनाए रखें। शुभ समाचार प्राप्त होगा। मेष राशि खुद पर भरोसा रखते हुए सभी कामों को पूरा कर सकेंगे। सरकारी कामकाज में भी सफलता मिलेगी। कामकाज पर वरिष्ठ और शुभ चिंतकों की राय को महत्व दें। किसी नए प्रोजेक्ट को लेकर महत्वपूर्ण सुझाव लोगों को पसंद आएगा। सरकारी नौकरी में है तो काम में लापरवाही ठीक नहीं। कारोबारी दक्षता के बल पर फायदा उठा सकेंगे। ग्राहकों के साथ अच्छा व्यवहार रखें, अधिक लाभ का लालच मन में न लाएं। सड़क दुर्घटना के प्रति सावधान रहें। अगर शुगर हाई रहता है तो मॉर्निंग वॉक अनिवार्य रूप से करें। परिवार के साथ अच्छा वक्त बीतेगा। पक्षियों के लिए दाना और पानी की व्यवस्था करना फायदेमंद होगा। वृक्ष बड़ों का सम्मान करें। नौकरी खोज रहे हैं तो प्रयास बढ़ाएं। अगर कहीं अप्लाई कर रखा है तो शुभ समाचार मिलेगा। नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं तो प्लानिंग बहुत ढंग से कर लें। कानूनी दस्तावेज सुरक्षित रखें। कीटनाशक दवा और कृषि से जुड़ा कारोबार करने वाले लोगों को लाभ होगा। युवा वर्ग अपने मित्रों की मदद करें। स्वास्थ्य को लेकर आज आपको थोड़ा आराम करने की जरूरत है। राहत महसूस होगी। जो लोग बीमारी की वजह से अस्पताल में भर्ती हैं, उन्हें साफ सफाई पर ध्यान देने की जरूरत होगी। घर में जीवन साथी से पूरा सहयोग मिलेगा। आशंका है कि शाम तक कोई शौक समाचार मिले। मिथुन मानसिक और शारीरिक तौर पर मजबूत दिखाएंगे और काम में कम गलतियां होंगी तो आपके सभी बिगड़े काम बन सकेंगे। जरूरी काम के लिए धन की आवश्यकता पड़ सकती है। कर्ज नहीं मिलता है तो परेशान न हो। व्यावसायिक और नौकरी में जिम्मेदारियां गर्मजोशी से निपटाएं। बैठकों में बहिर्मुखी होना फायदेमंद होगा। कारोबारी वर्ग साझेदारी में भी कोई नया काम शुरू कर सकते हैं। शोध आदि कर रहे लोगों को नाकामी से हार नहीं माननी चाहिए। स्वस्थ रहने के लिए योग और मॉर्निंग वॉक करें। घर पर हैं तो बच्चे और बड़े बुजुर्ग के साथ समय बिताएं। उनकी बातों को गंभीरता से सुनें। जीवन साथी का सहयोग मिलेगा। कर का जाप का दिन बीते दिनों से काफी अच्छा रहेगा। मन में विचार का आदान प्रदान हो रहा है तो सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह को बढ़ाए रखना चाहिए। नौकरी पेशा से जुड़े लोगों को कामकाज पर थोड़ा ध्यान लगाना चाहिए। बैंकिंग सेक्टर में काम कर रहे हैं तो प्रमोशन और तबादले की संभावना है। ऑटोमोबाइल का काम करने वाले लोग पैसे का लेन देन सोच समझ कर करें, नुकसान हो सकता है। स्वास्थ्य को लेकर आपको दिनचर्या सही करने की जरूरत है। मानसिक चिंता को दूर रखें, अन्यथा ये डिप्रेशन में बदल सकता है। काम के साथ साथ परिवार का भी ख्याल रखें।
सभी के साथ तालमेल बनाकर रहें। सिंह आज के दिन यात्रा की संभावना बन रही है, मगर निकलने से पहले अपनी जरूरत सुविधाओं की पूरा व्यवस्था करके निकलें। थकान भी हो सकती है, संभव हो तो यात्रा दूसरे दिन पर टाल दें। नई नौकरी शुरू कर रहे लोगों को काम पर ध्यान देने की जरूरत है। वरिष्ठों से मार्गदर्शन लें और समय रहते काम को अच्छी तरह समझने का प्रयास करें। कारोबारियों को आर्थिक समस्याओं का समाधान मिलेगा। रुके हुए काम भी बनते नजर आएंगे। आज आपको फिसलन वाली जगह पर संभल कर चलना होगा। चोट लगने की आशंका है। दाम्पत्य जीवन में कोई तनाव महसूस हो रहा है तो उसे समझदारी के साथ खत्म करें। कया आज के दिन सीनियर से मिली सीख आपके लिए आने वाले समय में बहुत फायदेमंद होने वाली है। काम और घर में मिल रही चुनौतियों के लिए तैयार रहें। अपने काम का पैटर्न बदलें और टीम वर्क को बढ़ावा दें। व्यापारियों को अच्छे मुनाफे के लिए मार्केटिंग पर ध्यान देना होगा। विद्यार्थियों को नोट्स अधिक शेयर करते वक्त सावधानी रखनी होगी। युवा करियर को लेकर फोकस बढ़ाएं। हेल्थ को देखते हुए महामारी के लिए अलर्ट रहने की सलाह है। परिवार में कहीं से दुखद समाचार मिलने की आशंका है। यात्रा के समय अपने सामान और दस्तावेजों की सुरक्षा पर खास ध्यान दें। चोरी या खोने की आशंका है। तुला अपनों की शिकायतें दूर करनी होगी, उन्हें पूरा समय दे, उनकी बातों को सुने। विदेश में कहीं नौकरी का अवसर ढूंढ रहे हैं तो सफलता मिलेगी। मीडिया से जुड़े लोग अपने काम को लेकर सजगता से बर्ताव करें। कारोबारी बड़े निवेश की तैयारी कर रहे हैं तो थोड़ा ठहरें, पूंजी का नुकसान हो सकता है। युवा वर्ग मनपसंद कोर्स कर सकते हैं। करियर संबंधित पढ़ाई पर भी फोकस करना जरूरी होगा। स्वास्थ्य को लेकर कमर दर्द परेशान कर सकता है, खासतौर पर महिलाएं इसके लिए सावधान रहें। घर को लेकर कुछ भावनात्मक फैसले लेने होंगे। कोशिश करें कि निष्पक्ष निर्णय हो, परिवार में सभी का सहयोग मिलेगा। वृश्चिक आज के दिन स्वयं को तनाव से दूर रखकर शरीर और मस्तिष्क को आराम देने की जरूरत है। स्वास्थ्य ठीक महसूस नहीं हो रहा है तो विश्राम करें। आज ऑफिशियल स्थितियां भी आपके अनुकूल नजर आ रही है। कारोबारी वर्ग के लिए समझदारी और पुराना अनुभव काम में फायदेमंद होगा, इसका लाभ उठाएं। किसी को दिया उधार वापस मिल सकता है। व्यापारिक रुके काम बनते नजर आएंगे। युवा वर्ग को आज अति आत्मविश्वास से बचना होगा। करियर पर फोकस करें। दांत दर्द को लेकर सचेत रहें। खान पान संतुलित रखें। घर में मेहमानों के आने की संभावना है। ससुराल पक्ष से शुभ समाचार प्राप्त होगा। धनु आज के दिन आपको शांत रहने की जरूरत है। सभी से व्यवहार समान होना चाहिए। गुरुवार का ध्यान करें, संभव हो तो गाय की सेवा करें।
इससे आपको मानसिक शांति मिलेगी। ऑफिस में बॉस के साथ तालमेल बनाकर काम करने की जरूरत है। उनका दिया हर काम समय पर दक्षता से पूरा करना होगा। कारोबार में ट्रांसपोर्ट से जुड़ा काम करने वालों को अपने ग्राहकों का ख्याल रखना होगा। तालमेल बिठाकर काम करना चाहिए। फिलहाल ग्रह की स्थितियां अच्छे मुनाफे का इशारा कर रही हैं। सेहत को लेकर सतर्क रहें। मिर्च मसाला और गरिष्ठ भोजन करने से बचें। परिवार में कोई सदस्य अचानक बीमार पड़ सकता है। मकर, आज के दिन योग्यता और ज्ञान को बढ़ाने की आवश्यकता है, इसलिए ऐसे कोर्स पर ध्यान दें जो विदेश से संबंधित हो और आपको अपडेट करें। जो लोग सेल्स बिजनेस से जुड़े हैं वे अपनी बात प्रभावी ढंग से रखकर लक्ष्य पाने में सफल होंगे। कारोबारी वर्ग को अपने ग्राहक बढ़ाने के लिए उनकी सुख सुविधाओं पर ध्यान देना चाहिए। कोशिश करें कि आपकी दुकान से कोई भी ग्राहक खाली हाथ न लौटे। सेहत में त्वचा संबंधित रोगों की परेशानी हो सकती है। पहले से समस्या है तो ज्यादा सावधान होने की जरूरत है। घर में भाई बहन के साथ आपको बर्ताव सुधारना होगा। कुंभ, आज के दिन खुद को आत्मविश्वास से भरपूर और सहकर्मियों के लिए सहयोगात्मक बनाना होगा। बेवजह की शंका भविष्य के लिए ठीक नहीं। संभव है कि कोई व्यक्ति आपको किसी नजदीकी संबंधी के बारे में गलत फीडबैक दे और आप उससे प्रभावित हो जाएं। इससे बचते हुए अपनों पर और अधिक भरोसा बढ़ाएं। नौकरी कर रहे लोग सहकर्मियों के साथ विवाद में न पड़े तो वहीं दूसरी ओर गुस्से पर काबू रखें। कारोबार संबंधी कोई डील करने से पहले उनके दस्तावेजों को ढंग से पढ़ने के बाद ही हस्ताक्षर करें। स्वास्थ्य को लेकर यूरिन इन्फेक्शन परेशानी बढ़ा सकता है। घर में नए साजो सामान आने की संभावनाएं हैं। मीन, आज के दिन व्यक्तित्व को उभारना सीखें। सामाजिक कार्य में भागीदारी बढ़ाएं। ऑफिस में यदि आपको कोई जिम्मेदारी सौंपी जाती है तो उसमें लापरवाही न करें, क्यों न वह कार्य कितना ही छोटा हो। व्यावसायिक कामकाज में दक्षता दिखानी होगी। दिमाग में आ रहे नए नए आइडिया आपको काम में सफलता दिलाएंगे। व्यापारिक क्षेत्र में अगर आपके जीवन साथी आपके साझेदार भी हैं तो कारोबार बढ़ाने में सफलता मिलेगी। शरीर में कैल्शियम की कमी से दिक्कत आ सकती है, ऐसे रोगों के प्रति सावधान रहें। कैल्शियम वाली चीजें खाएं। परिचित का जन्मदिन है तो उसे अवश्य उपहार दें। यदि वह कोई खास है तो उसके साथ समय भी व्यतीत करें।